हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto Edge 40 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना रिकवर कैसे कर सकते हैं। आज के इस video में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना दो तरीकों से रिकवर कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है, आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करके आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन आज की इस video में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए ही डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर पाएंगे। तो चलिए video को आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। फोन की गैलरी में देखिए मेरे पास एक ये फोटो है, ठीक है। इस फोटो को आप ध्यान से देख लीजिए। इस फोटो को पहले मैं डिलीट करूंगा, इसके बाद मैं आपको इसे रिकवर करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो इस फोटो को यहाँ पर मैं इसे जो है पहले तो डिलीट कर देता हूँ इस तरीके से। ये देखिए, इस फोटो को मैंने डिलीट कर दिया। अब देखिए, इस फोटो को रिकवर करने के लिए आपको करना क्या है, ये जो आपके फ़ोन की गैलरी है ना, इसमें आपको नीचे की साइड ही चौथे नंबर पे लाइब्रेरी का ऑप्शन होता है, लाइब्रेरी पे टैप करना है। आपका ये वाला पेज आता है, इसमें आपको ऊपर की साइड ही चौथे नंबर पे बीन का ऑप्शन है, बीन पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये बीन का पेज आएगा। बीन का पेज एक तरीके से डिलीट वाला पेज होता है। आप अपने फ़ोन की गैलरी में जितनी भी फोटो video आप डिलीट करते हैं ना, सारी की सारी इस पेज पर जमा हो जाती है। आप देख सकते हैं जो फोटो मैंने डिलीट किया था वो भी यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो इस फोटो को रिकवर करने के लिए आपको इस फोटो को उंगली से दबा के रखना है, एक राइट टिक लग जाएगा। इसके बाद आपको नीचे रिस्टोर का ये ऑप्शन टैप करना है, आपको इस पेज में अलाउ कर देना है, ठीक है। आपका ये जो फोटो का रिकवर हो जाएगा, आपकी फोन की गैलरी में वापस चला जाएगा। हम यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं हमारा फोटो रिकवर हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा फोटो जो है रिकवर हो चुका है और अपनी जगह पर वापस आ चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक लिमिट होती है कि आप फोटो को डिलीट करने के बाद उसे कितने दिनों के अंदर आप उसे रिकवर कर पाएंगे। तो लिमिट क्या होती है ये मैं आपको समझाता हूँ। इसे समझने के लिए आपको ना बीन वाले पेज में वापस जाना है, ठीक है। बीन वाले पेज में देखिए नीचे ना आपको दो जगह पे लिमिट लिखी हुई है। दूसरी लाइन में लिखा हुआ है 60 डेज, यानी कि 60 दिनों के अंदर आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं यहाँ से। और देखिए आखिरी लाइन में लिखा हुआ है 30 डेज, यानी कि 30 दिनों के अंदर भी आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन ये 60 दिन की लिमिट और 30 दिन की लिमिट दोनों अलग अलग तरीके से काम करती है रिकवर करने के लिए। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। देखिए आपको बैक पेज पे जाना है, आपको जो है ना राइट साइड के टॉप पर ये जो प्रोफाइल पिक्चर है ना, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। आपका जो है ना ये वाला पेज आता है, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है। तो ये बैकअप इसे ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। तो आप ये नीचे बटन देख रहे हैं ना, टर्न ऑन बैकअप, अगर आप ये ऑन का बटन टैप करके अगर आप ये बैकअप सेटिंग चालू कर देते हैं, इसके बाद अगर आप फिर कोई भी फोटो डिलीट करेंगे ना, तो वो फोटो आपकी जो है ना इस बीन वाले पेज में 60 दिनों तक पड़ी रहेगी। 60 दिनों के अंदर आप जो है उसे रिकवर कर सकते हैं। 60 दिन में रिकवर नहीं किया तो 60 दिन बाद जो है ऑटोमेटिक यहाँ से परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ठीक है। ये 60 दिन की लिमिट ऐसे काम करती है। और देखिए अगर आप ये जो बैकअप सेटिंग है ना, इस बैकअप सेटिंग को अगर आप बंद कर देते हैं, बंद करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे तो वो फोटो आपकी जो है ना इस बीन वाले पेज में 30 दिनों तक पड़ी रहेगी। 30 दिन के अंदर आप उसे जो है रिकवर कर सकते हैं। 30 दिन में रिकवर नहीं किया तो 30 दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो ये 60 दिन की लिमिट और 30 दिन की लिमिट आपको समझ में आ गई। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं।